Hi guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो नेशनल हेल्थ मिशन यानी कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की तरफ से वैकेंसी आ गई है, जो आता है आपका ministry of health and family welfare में। तो इसमें मल्टीपल वैकेंसीज निकल गई हैं और आप सभी के स्टेट में अब जो है नेक्स्ट अगस्त फर्स्ट वीक से या मिड अगस्त से सभी स्टेट में NHM की जो पोस्ट हैं, जिनकी जितनी भी पोस्टिंग हॉस्पिटल्स में होती है NHM की सभी पोस्टिंग, तो उसकी वैकेंसी आ जाएंगी। ठीक है, तो मल्टीपल पोस्ट रहती हैं, आप सभी के स्टेट पर आपको देखने को मिलेंगी। तो अगर मैं बात करूँ पहले कौन कौन सी पोस्ट निकली हुई है NHM के अंदर अभी, तो आरसीएच में निकली हुई है आपकी block data manager, pharmacist, nutrition counsellor, ANM, pharmacist, ophthalmic assistant, clinical psychologist, psychiatric social worker, lab technician, counsellors in districts, NHD clinics, GNM, counsellor, lab technician, hospital attendant, sanitary attendant, rehabilitation worker, ARSH counsellor, pharmacist, data entry operator और staff nurse. Total 23 type of post जो है NHM में निकली है। और NHM में जितनी भी पोस्ट निकलती है, मैं आप सभी को बता दूं जिनको नहीं पता, NHM की जो पोस्टिंग है वो डिस्ट्रिक्ट्स हॉस्पिटल्स में होती है और जो भी प्राइमरी और अर्बन हेल्थ, हेल्थ सेंटर होते हैं वहाँ पर इनकी पोस्टिंग होती है। सभी जो पोस्ट होती है NHM में वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर होती है, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट जो है आपका ईयर बाय ईयर इंक्रीज होता रहता है परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग। टोटल जो पोस्ट आई वो 83 टोटल पोस्ट इन्होंने निकाली हैं। अभी हम बात करते हैं पोस्ट की और एज लिमिट की अगर मैं बात करूं, अगर आप जनरल में हो तो आपकी मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 35 ईयर। अगर आप जनरल फीमेल हो तो आपकी मिनिमम 18 और मैक्सिमम 38 ईयर। अगर आप S C S T male और फीमेल हो तो आपकी मिनिमम 80 और मैक्सिमम 40 वर्ष आपकी एज होनी चाहिए। और जो डिसेबिलिटी है उनके लिए फोर्टी, फोर्टी थ्री और 45 ये एज लिमिट है। ठीक है, एज लिमिट की जो काउंट होगी एज लिमिट आपकी वो 30 जून से काउंट होगी, 2023 के अकॉर्डिंग आपकी एज काउंट की जाएगी। और फॉर्म भरने में आपको 400 रुपये का डिमांड ड्राफ्ट लगाना पड़ेगा अगर आप जनरल कैंडिडेट हो। अगर आप एस सी एस टी में आते हो तो आपको 200 रुपये का डिमांड ड्राफ्ट देना पड़ेगा। ठीक है, इसमें उन्होंने फीस रखी है, NHM में फीस होती नहीं है बट यहाँ पर इन्होंने फीस रखी हुई है। इसमें आपको स्पीड पोस्ट या फिर जनरल पोस्ट से अपना फॉर्म जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म प्लस डॉक्यूमेंट लगा के सबको जो वो भेजना है आपको एक साथ। मैं बात करूँ वैकेंसी कहाँ से, पहले आपको बता देता हूँ कहाँ से वैकेंसी है। तो जो वैकेंसी आई है आपकी कहाँ कहाँ से आई, कार्यालय जिला स्वास्थ्य समिति चाईबासा, यानी कि सदर हॉस्पिटल कैंपस चाईबासा। तो ये है आपके राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन झारखंड के अंतर्गत वैकेंसीज निकली हुई हैं कॉन्ट्रेक्चुअल। ठीक है, तो झारखंड रांची से वैकेंसी निकली हुई है, तो वहाँ से आप आराम से इस फॉर्म को भर सकते हो। और जो झारखंड से बाहर के स्टेट वाले हैं वो इस फॉर्म को एक बार चेक कर लेते हैं, भर पाएंगे नहीं भर पाएंगे हम देख भी लेते हैं वो। ठीक है, तो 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 चयन प्रक्रिया आपकी यहाँ पर ये हो गई। ठीक है, ये क्वालिफिकेशन आ गई आपकी। मुझे लगता नहीं कि बाहर वाले भर पाएंगे, बट एक बार आप इसको डिटेल में पीडीएफ को रीड कर लेना। लेकिन जो इसमें क्वालिफिकेशन मांगी हुई है आपसे, आप सभी के स्टेट में वही क्वालिफिकेशन मांगी जाएगी NHM के अंडर जो वैकेंसी आने वाली है। अभी आपकी अगस्त सितंबर तक यूपी NHM, MP NHM और आपके पंजाब NHM और मल्टीपल में वैकेंसीज आपको देखने को मिल जाएंगी।
तो हम बात करते हैं इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगी है, यहाँ जो पोस्ट आई है मेन मेन पोस्ट की बात कर रहा हूँ खाली मैं, ठीक है। बाकी पोस्ट में आप पीडीएफ में पढ़ लेना। सबसे पहले है न्यूट्रिशन काउंसलर, चार पोस्ट हैं इसकी। मास्टर या फिर बैचलर करा हो आपने फूड एंड न्यूट्रिशन साइंस या फिर होम साइंस से आपने पास करा हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगर बैचलर करा है होम साइंस से तो वन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। अगर मास्टर्स करा है होम साइंस में तो फ्रेशर्स आप एलिजिबल हो किसमें अप्लाई करने के लिए, न्यूट्रिशन काउंसिल में अप्लाई करने के लिए। सैलरी साढ़े तेरह हज़ार के करीब आपको मिलेगी इसमें सैलरी, ठीक है। उसके बाद बात करने वाला हूँ कौन सी पोस्ट है, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की पोस्ट है, एक पोस्ट रखी है तो थर्टी फाइव थाउजेंड करीब सैलरी है। Masters in psychology plus MPhil in clinical psychology, बस हो गया, कोई एक्सपीरियंस की नीड नहीं है। फिर आपके साइकेट्रिक सोशल वर्कर की एक पोस्ट है, पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा है साइकेट्रिक सोशल वर्कर में, twenty nine thousand five hundred के करीब आपकी इसमें सैलरी रहने वाली है। फिर आपकी आती है काउंसलर डिस्ट्रिक्ट एनएचडी क्लिनिक के अंदर, काउंसलर की एक पोस्ट है अभी, तो आपसे क्या मांगा है, बीए आपने psychology, sociology, MSW, economics, public health किसी में भी कराओ, बीए इन सोशल साइंसेस या तो बीए के साथ दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। अगर मास्टर्स करा है साइकोलॉजी में, एमएसडब्ल्यू, एमएस सोशियोलॉजी, तो फ्रेशर्स आप एलिजिबल हो, पंद्रह हज़ार आपको सैलरी दी जाएगी। उसके बाद जो है काउंसलर की पांच पोस्ट और है, जिसमें आपसे वही bachelor degree in social sciences में जो भी सब्जेक्ट आते हैं वो आपके पास होने चाहिए, या फिर आप और साथ में टू ईयर का एक्सपीरियंस विद बैचलर। अगर मास्टर्स करा है साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी, सोशल वर्क से, एमएसडब्ल्यू से, तो आप फ्रेशर्स भी एलिजिबल हो, पंद्रह हज़ार काउंसलर सीएचसी एनएचडी में आपको सैलरी मिलेगी। उसके बाद आती है आपकी हॉस्पिटल अटेंडेंट काउंसलर की और पोस्ट भी है अभी, ये एक पोस्ट और A R S H counsellor, सात पोस्ट है काउंसलर की यहाँ पर। आप क्या, आप शुड बी पोस्ट ग्रेजुएट, आपने मास्टर्स करा है साइकोलॉजी में, एमएसडब्ल्यू में, master in sociology, masters in anthropology, masters in human development आपने करा है तो आप अप्लाई इसमें कर सकते हो, फ्रेशर्स भी। पंद्रह हज़ार आपको सैलरी यहाँ पर दी जाएगी A R S S counsellor के लिए। बाकी फिर फार्मासिस्ट की, डाटा एंट्री ऑपरेटर की, staff nurse की पोस्ट है, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया, तो आप इसमें अप्लाई जो है वो कर सकते हो। आपका इसमें रिटन टेस्ट होगा और इंटरव्यू भी आपको इसमें दिया जाएगा। वो बच्चे ज़्यादा, जितने ज़्यादा होंगे तो रिटन टेस्ट होगा, बच्चे कम होंगे तो ओनली इंटरव्यू इसमें होगा। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको आपको अच्छे से एप्लीकेशन फॉर्म का अपने जो है वो फिल करना है। फिल करने के बाद जितने भी डॉक्यूमेंट आपके टेंथ ऑनवर्ड्स उन सभी को सेल्फ अटेस्टेड करके उनकी कॉपी यहाँ पर लगानी है। उसके बाद आपको भेज देना है किस एड्रेस पर, यहाँ पर एड्रेस मेंशन है, हम देख लेते हैं कहाँ पर एड्रेस है, किस एड्रेस पर आपको फॉर्म भेजना है। तो जो एड्रेस है वो मैं दिखाता हूँ कौन सा एड्रेस है इसका, मेरे को ये असैनिक शल्य चिकित्सक सह मुख्य चिकित्सा अधिकारी, पश्चिम सिंहभूमि चाईबासा, सदर अस्पताल परिसर चाईबासा झारखंड, pin eight double three two zero one, इस एड्रेस पर आपको ये फॉर्म भेजना है। और क्या लिखा है, एप्लीकेंट सभी तरह से भरा हुआ फॉर्म जो है वो बंद लिफाफे में डाक से स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजेंगे और जिस पोस्ट के लिए भेज रहे हो वहाँ पर बाहर से मेंशन कर देना application for the post of counsellor A R C H या काउंसलर या डी एस सी क्लिनिक, ठीक है। अगर एक से ज़्यादा फॉर्म पोस्ट के लिए भरना है तो अलग अलग फॉर्म आपको वो भेजने पड़ेंगे और अलग अलग फीस आपको जब में जमा करनी पड़ेगी।
क्योंकि इसमें फीस भी आपकी लगेगी, ठीक है। बाकी और कोई क्वेरी होगी तो आप मुझसे पूछ लेना। साथ में क्या लिखना है, साथ में आवेदक को क्या लगाना है, ट्वेंटी फाइव रुपये की डाक टिकट भी लगानी है, ठीक है। तो डाक टिकट भी लगा देना बाहर से। साथ में चार सौ रुपये का फॉर्म भी वो आपको क्या करना पड़ेगा, चार सौ रुपये का आपको डिमांड ड्राफ्ट भी बनाना पड़ेगा। जनरल हो, एस सी एस टी हो, तो दो सौ रुपये डिमांड ड्राफ्ट आपको बनाना पड़ेगा। बाकी जो अदर स्टेट वाले हैं वो थोड़ा वेट कर लें, उसी बीच वैकेंसी आ जाएगी। कंप्लीट रिक्रूटमेंट आप सभी के लिए आ रही है, चैनल पर अपडेटेड रहो। बाकी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। जल्द मिलते हैं एक और अच्छे अपडेट, तब तक के लिए थैंक यू।